हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel RNCC nursing online coaching and online test series. First MCQ है अपना, thyroid eye disease is also known as. ठीक है, थायराइड आई डिजीज को हम दूसरे नाम से क्या जानते हैं? Graves orbitopathy, Hashimoto disease, goitre या फिर Addison's disease. Thyroid eye disease किसे कहते हैं? क्या रहेगा अपना आंसर? तो देखिए इसे हम क्या कहते हैं, ये जो कंडीशंस आपको दिखाई गई है कि थायराइड आई डिजीज की, थायराइड की ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसके अंदर आई रिलेटेड आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, तो ये कंडीशन होती है ग्रेव्स ऑर्बिटोपैथी। ठीक है, इसको हम क्या क्या बोलते हैं, ग्रेव्स ऑर्बिटोपैथी, क्योंकि थायराइड का आप पढ़ते हो कि भाई एज ए कॉम्प्लिकेशन की हम बात करें तो उसमें क्या होता है, ग्रेव डिजीज वाले और ज़्यादा एग्रीवेट हो जाती है थायराइड की कंडीशन, वहाँ पे भी और ज़्यादा T three T four hormone यहाँ पे एक्सेसिव देखने को मिलते हैं ग्रेव डिजीज के अंदर। तो वहाँ पे भी क्या होती है, जो एक्सोप एक्सोप्थैल्मस की आपको कंडीशन देखने को मिलती है, उसे हम क्या बोलते हैं, आई का। आ, जब आप देखोगे ऐसे पेशेंट्स को जिनमें क्या क्या देखने को मिलेगी, आई यहाँ पे प्रोट्रूडिंग देखने को मिलेगी, आईज की जो लीड्स होती है वो बायलेटरली पीछे की तरफ चली जाएगी। ठीक है, पेशेंट नहीं चाहता कि भाई वो पीछे की तरफ जाए, मगर आईज इतनी बाहर निकल जाती है कि वो ऑटोमेटिकली पीछे चली जाती है। ठीक है, तो इसे हम कहते हैं थायराइड आई डिजीज। तो देखिए कौन सी कंडीशन के अंदर होती है, ग्रेव्स डिजीज के अंदर। तो ग्रेव डिजीज क्या होती है, एक प्रकार की ऑटो इम्यून डिजीज है। क्या होता है इसके अंदर, production of antibodies against TSH receptor. TSH receptor के यहाँ पे अगेंस्ट क्या बन जाता है, इसमें एंटीबॉडी बन जाता है। और इसका मोस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, हाइपरथायरॉयडिज्म। अगर हाइपरथायरॉयडिज्म को कंट्रोल नहीं किया गया तो आगे जाके वो किसमें कन्वर्ट हो सकती है, ग्रेव्स डिजीज यहाँ पे उससे कोरिलेट कर सकती है। अब देखिए जो यहाँ पे एंटीबॉडी बनती है उस एंटीबॉडी को हम क्या बोलते हैं, थायराइड stimulating globulin, तो शॉर्ट के अंदर इसको अपन क्या बोलते हैं, टीएसआई, ठीक है। अब ये टीएसआई किस प्रकार की होती है, ये एनालॉग होती है किसके, टीएसएच के, ठीक है। एनालॉग रहती है टीएसएच की। एनालॉग का क्या मतलब होता है, सिमिलर ही स्ट्रक्चर, टीएसएच के सिमिलर ही स्ट्रक्चर क्या होती है, टीएसआई होती है। अब ये क्या करती है, bind to thyroid stimulating hormone receptors. अब ये जो टीएसआई होती है ये क्या करती है, देखिए ये सबसे पहले इफेक्ट ऑफ टीएसआई अपन पढ़ रहे हैं कि भाई तो थायराइड स्टिमुलेटिंग इम्यूनोग्लोबुलिन जो बना था वो क्या करता है। अभी इसके सामने देखो, आपके सामने साइन एंड सिम्टम्स अपने आप निकलेंगे, ठीक है। थायराइड हाइपरट्रोफी, थायराइड हाइपरट्रोफी होती है तो क्या हो देखने को मिलता है आपको, हाइपरप्लेजिया। हाइपरप्लेजिया होता है तो आपको एक कंडीशन देखने को मिलती है जिसको आप क्या बोलते हो, गोइटर। गोइटर के अंदर क्या होती है, जो थायराइड ग्लैंड होती है वो एनलार्ज हो जाती है, ठीक है। गोइटर किस प्रकार से बना, किस प्रकार से हुआ, समझ में आया आप सभी के। नेक्स्ट बात करते हैं TSI increase synthesis of T three and T four. T three and T four के सिंथेसिस को क्या कर देगी, इंक्रीज कर देगी, क्योंकि एक प्रकार क्या कर रहा है, एनालॉग का काम कर रहा है। अब नेक्स्ट क्या कर रही है टीएसआई, देखिए ये क्या करती है, TSI stimulate the fibroblast in eye orbit. अब अपन आंसर पे जाएंगे कि थायराइड आई कैसे बनती है। थायराइड आई जो, आ, स्वेलिंग देखने को मिलती है आई के अंदर, वो होता कैसा है। जो थायराइड स्टिमुलेटिंग इम्यूनोग्लोबुलिन है ये स्टिमुलेट करता है किसको, फाइब्रोब्लास्ट को, किसके अंदर, आई की ऑर्बिट के अंदर, जिससे क्या होता है, प्रोडक्शन इंक्रीज इन, किसके प्रोडक्शन बढ़ जाता है यहाँ पे, ग्लाइकोस अमाइनोग्लाइकेन का। तो यहाँ पे प्रोडक्शन किसका बढ़ेगा, ग्लाइकोस अमाइनोग्लाइकेन का यहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से आपको क्या देखने को मिलेगा, लोकल यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, इन्फ्लामेशन, स्वेलिंग, जिसकी वजह से क्या साइन देखने को मिलेगा, जिसको आप सभी पढ़ते हो, एक्सोप्थेल्मस।
एक्सोप्थैल्मस लिड रिट्रैक्शन, कि आई का जो लिड का रिट्रैक्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, किसकी वजह से हुआ, क्या हुआ और किस कौन सी डिजीज कंडीशन पड़ रही है अपन, ग्रेव्स डिजीज, कौन इसका रिस्पॉन्सिबल होता है, तो थायराइड स्टिमुलेटिंग इम्यूनोग्लोबुलिन जो क्या होता है, एनालॉग होता है किसका, टीएसएच का, ठीक है। ये क्या करता है, टी थ्री टी फोर का लेवल बढ़ा देगा, गोइटर की कंडीशन कोज करवा देगा, एक्सोप्थैल्मस की कंडीशन भी यहाँ पे कोज करवा देगा। अब देखिए फर्दर क्या होता है, ये जो एक्सोप्थैल्मस यहाँ पे बना, इसकी वजह से क्या हुआ, आई क्या रहने लग गई, ड्राई रहने लग गई, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, कॉर्नियल अल्सर। देखो साइन एंड सिम्टम आप सभी के सामने खुद से आ रहे हैं, मैं यहाँ पे एक एक अलग अलग से नहीं बता रहा, बस आप खुद से साइन एंड सिम्टम निकालने लग जाओगे अगर आप इस प्रकार से पढ़ने लग जाओगे। और एम्स भी आपसे यही चाहता है कि आप डिजीज को खुद से समझें, ठीक है। खुद से आप तभी समझ पाओगे जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, हाँ ये प्रॉब्लम क्यों हुई, ये ये रेशनल क्यों निकला इसका, ये रेशनल क्यों निकला, तभी आपका अभी के टाइम पे आप एम्स आप सभी से ये मांग रहा है, ठीक है। आप सभी का लेवल इस प्रकार का रहना चाहिए। कॉर्नियल अल्सर हो गया और इसके साथ में एक्सोथैलेमस कंटिन्यूसली रिट्रैक्शन देखने को मिलेगा, तो क्या हो जाएगी, आई मसल कैसी हो जाएगी, वीक हो जाएगी। तो ये तो बात हो गई अपनी आई की। नेक्स्ट ये जो ग्लाइकोसामाइन होता है ये क्या करता है, माइक्सिडेमा कंडीशन जो होती है वो यहाँ पे कोज करता है। तो आप सभी ने पढ़ा होगा कि माइक्सिडेमा क्या होता है, ठीक है। तो इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, नॉन पिटिंग एडिमा, इसकी वजह से ग्लाइकोसामाइन ग्लाइकेन की वजह से। अब देखिए ऐसे पेशेंट का अगर आप लैब रिजल्ट देखोगे, लैब रिजल्ट आपका किसमें आता है, प्रैक्टिकल रिलेटेड एमसीक्यूज आ सकते हैं, आपको डायरेक्ट ऑप्शन में देके पूछ सकते हैं कि थायराइड या फिर ग्रेव डिजीज के अंदर किस प्रकार का डायग्नोसिस आप, आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था क्या थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन का यहाँ पे लेवल क्या कर देगा, डिक्रीज हो जाएगा। इसी के साथ ही कौन बन जाता है, टीएसआई का लेवल बढ़ जाएगा। टीएसआई का लेवल बढ़ जाएगा तो मैंने आप सभी को बताया था क्या होता है, T three and T four hormone का लेवल भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो इस प्रकार का आपको डायग्नोसिस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट का। तो ट्रीटमेंट के लिए आप क्या दोगे, एंटी थायराइड मेडिकेशन। एमसीक्यूज ही बता रहा हूँ मैं इन सब के अंदर, ऐसा नहीं मैं आपको थ्योरी की क्लास ले रहा हूँ, सारे के सारे एमसीक्यूज बन रहे हैं और किस प्रकार से एमसीक्यूज बनेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आप अगर इस टॉपिक के अगर एमसीक्यूज निकालोगे खुद से, लाइक ग्रेव डिजीज के आपने दस एमसीक्यूज कहीं से आप निकाले तो आपके आराम से वो सारे एमसीक्यूज करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बाकी के और ज़्यादा एमसीक्यूज के लिए आप हमारी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। एंटी थायराइड मेडिकेशन कौन सी दे सकते हो आप यहाँ पे, थियोमाइड्स, ठीक है। ग्रेव्स डिजीज के अंदर, हाइपरथायरॉयडिज्म के अंदर आप अलग दे सकते हो, बट ग्रेव डिजीज के अंदर मोस्टली कौन से काम में लेते हैं, थियोमाइड्स। ओके, बीटा ब्लॉकर वगैरह भी ड्रग अपन यहाँ पे प्रोवाइड करवा सकते हैं। और जो आई अल्सरेशन वगैरह बन रहा है इसके लिए आप कौन सी मेडिकेशन दे सकते हो, स्टेरॉइड, या फिर नेक्स्ट इसके लिए अपन सर्जरी भी अपन परफॉर्म कर सकते हैं, जिसको अपन क्या बोलते हैं, ऑप्थेल्मोप्लास्टी अपन यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं। तो अपना फर्स्ट एमसीक्यू का आंसर क्या, क्या बन, क्या हुआ, ग्रेव ऑर्बिटल, ग्रेव ऑर्बिटोपैथी अपना क्या रहा, करेक्ट आंसर रहा, ठीक है। किसमें होता है, थायराइड डिजीज किसमें होता है, ग्रेव ऑर्बिटोपैथी। नेक्स्ट देखिए गोइटर क्या होता है, गोइटर क्या होता है, non cancerous hypertrophy of thyroid gland. और नेक्स्ट देखिए इससे गोइटर से क्या एमसीक्यू बनेगा बच्चों, अगर यहाँ पे एमसीक्यू जो बनेगा तो बनेगा ड्यू टू, मोस्ट कॉमन किससे होता है, आयोडीन डिफिशियंसी से। ये भी आप ध्यान में रखना, एमसीक्यूज है गोइटर के लिए। बाकी हाशिमोटो डिजीज, एडिसन डिजीज आपके एंडोक्राइन से रिलेटेड डिजीज होती है। हाशिमोटो डिजीज भी एक थायराइड प्रॉब्लम होती है जिसके अंदर भी क्या होता है, इम्यून रिलेटेड सिस्टम प्रॉब्लम होती है, और जो अपनी जो एंटीबॉडीज वगैरह थायराइड ग्लैंड पे अटैक करती है, जिसे अपन क्या बोलते हैं, हाशिमोटो डिजीज। इसके अंदर भी जो क्या है हाइपर थायराइडिज्म वाले यहाँ पे साइन सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक्सेस यहाँ पे थायराइड हार्मोन रिलीज होते हैं। तो फर्स्ट एमसीक्यू का आंसर अपना करेक्ट हो गया, और किस प्रकार से ये आंसर करेक्ट हुआ वो भी हमने समझ लिया, सारा रेशनल हमने देख लिया, ठीक है। Next MCQ, how many items are include in the W H O surgical checklist, W H O surgical safety checklist सीटोसो। जो W H O surgical checklist होती है जिसके अंदर क्या होता है, सीटोसो होता है। अभी मैं इसकी फुल फॉर्म बताऊंगा, अगर आपसे सिंपल फुल फॉर्म पूछ ले तो भी आपको करेक्ट कर देना। तो यहाँ पे आपसे क्या पूछा है कि सीटोसो जो यहाँ पे कंपोनेंट होते हैं उनके अंदर कितने आइटम्स को इंक्लूड किया गया है, ठीक है, 18 आइटम्स, 19 आइटम्स, 20 आइटम्स या फिर 30 आइटम्स। क्या रहेगा इसका आंसर? तो देखिए सीटोसो का क्या मतलब होता है, सबसे पहले आपको ये समझना होगा। सीटोसो का मतलब होता है साइन इन।
time out and sign out. ये तीनों यहाँ पे क्या रहते हैं, मेजर कंपोनेंट रहते हैं और इसके अंदर कुछ आइटम्स को यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। उससे क्या होता है, उससे आइटम से क्या होता है कि एक तो क्या होता है कि कम्युनिकेशन बढ़ता है, कम्युनिकेशन इंक्रीज ड्यूरिंग सर्जरीज। अपन जो भी सर्जरी करते हैं उसके कम्युनिकेशन बढ़ता है डॉक्टर्स के, स्टाफ्स के, बाकी और भी यहाँ पे सराउंडिंग स्टाफ्स वगैरह, वार्ड बॉय वगैरह, ठीक है। वार्ड बॉय तो नहीं रहता मगर डॉक्टर से and staff nurse, circulatory nurse, scrub nurse, उन सबसे अपन क्या सर्कुलेशन बना सकते हैं। एनेस्थीसिया साइड से अपन सर्कुलेशन कम्युनिकेशन बना सकते हैं, ठीक है। तो एक तो कम्युनिकेशन इंक्रीज होगा, दूसरा decrease error related to surgery. अब सर्जरी रिलेटेड एरर क्या हो सकते हैं, लाइक गोज मोप का अगर काउंटिंग का इश्यू हो, या फिर अपन ने कुछ सूचर्स वगैरह, नीडल वगैरह का कुछ इश्यू हो, पेशेंट से रिलेटेड वहाँ पे पेशेंट को कोई कोमॉर्बिडिटीज़ हो। अपन सब सर्जन से पूछते हैं कि कोई पेशेंट को कोई रिस्क है, आपका कोई रिव्यू है ड्यूरिंग सर्जरी, आप कोई प्लान चेंज करने वाले हो, ठीक है, वो अपन यहाँ पे साइन इन टाइम आउट के टाइम पे करते हैं ये सब चीज़ें, ठीक है। तो इसके अंदर भी कुछ कंपोनेंट होते हैं। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, पेशेंट की अपन यहाँ पे आई पेशेंट को कंफर्म करते हैं इसके अंदर। उसके बाद में अपन क्या करते हैं, साइट देखते हैं भाई सर्जरी कहाँ करवानी है। उसके बाद में हम क्या करते हैं, अनेस्थेसिया वालों से बात करते हैं कि भाई आप एकदम रेडी हो कि नहीं हो, पेशेंट को किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शंस तो नहीं है कोई ड्रग से रिलेटेड, पेशेंट का जो डिफ़िकल्ट इंट्यूबेशन तो नहीं है, इजीली आराम से इंट्यूबेट हो तो जाएगा पेशेंट, ठीक है। डिफ़िकल्ट एयरवे एस्पिरेशन की रिस्क तो नहीं हो जाएगी एयरवे के टाइम पे, ठीक है। फिर अपन वहाँ पे वापस सर्जन से पूछते हैं कि भाई रिस्क ऑफ ब्लड लॉस क्या है। तो ये सारा किसके अंदर करते हैं, साइन इन के अंदर करते हैं। और साइन इन कब करते हैं, तो साइन इन करते हैं स्टेज ऑफ अनेस्थेसिया से पहले, ठीक है। पेशेंट हमारे ओटी में आया, ओटी में आते ही सबसे पहला अपना काम क्या रहता है, साइन इन करना पेशेंट को, ठीक है। उसके बाद में टाइम आउट कब करते हैं, ये करते हैं इंसिजन लगने से पहले, ठीक है, इंसिजन लगने से पहले। तो देखिए साइन इन, साइन इन कब करते हैं, before induction of anaesthesia, time out. ये एमसीक्यूज बने हुए हैं, बन सकते हैं आगे भी। ये होता है बिफोर स्किन इंसिजन।
नेक्स्ट क्या बचता है, साइन आउट। ये हम कब करते हैं, before patient leaves operation room, ठीक है। ऑपरेटिंग रूम से पेशेंट को लीव होने से पहले अपन क्या करते हैं, साइन आउट करते हैं, ठीक है। बट अपन देखते हैं कि क्लोजर के टाइम पे साइन आउट करते हैं, क्योंकि अपन वहाँ पे अपन वापस से रिकाउंटिंग भी अपन कर सकते हैं। प्रैक्टिकल किया जाता है बहुत सी जगह पे, मगर अपना आंसर अगर हमसे पूछे कि साइन आउट कब करते हैं तो बेस्ट आंसर अगर आपको ऑप्शन में ये मिले before patient leave from operation theatre operation room, ये एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। अगर आप डब्ल्यू एच ओ की साइट पे जाओगे, वहाँ पे अगर आप W H O surgical checklist safety checklist देखोगे तो वहाँ पे आपको इन तीनों नामों के आगे इन ये आपको तीनों लिखे हुए मिलेंगे, तो अपना करेक्ट आंसर भी क्या जाएगा, यही जाएगा, ठीक है। अब साइन इन के अंदर, टाइम आउट के अंदर और साइन आउट के अंदर कितने आइटम्स को इंक्लूड किया जाता है, तो अपना आंसर क्या रहेगा यहाँ पे, टोटल 19 आइटम्स। कितने आइटम्स रहते हैं, 19 आइटम्स रहते हैं, ओके। तो ये आप ध्यान में रखना, सर्जिकल सेफ्टी चेकलिस्ट के अंदर कितने आइटम्स को इंक्लूड किया कर किया है डब्ल्यू एच ओ ने, टोटल 19 आइटम्स। और डब्ल्यू एच ओ ने इसको बनाया कब था, तो 2009 के अंदर इसको बनाया गया था, ठीक है। ये कोई नहीं पूछेगा आपको, बस पब्लिश किया था डब्ल्यू एच ओ ने, बाकी क्या काम आता है, किस प्रकार से आता है, ये आप सभी को पता जरूर होना चाहिए। तो एक बार आप इसकी इमेज देख लेना, तो इन प्रोसे-, इन स्टेप्स के अंदर क्या-क्या होता है उससे भी एमसीक्यू बन सकता है कि आ, ये वाली स्टेज कौन सी कंडीशन, कौन सी सेफ्टी चेकलिस्ट के कंपोनेंट के अंदर आएगी। इस प्रकार से एमसीक्यू आपको दे सकता है examiner. Next MCQ, a nurse is examining an 8 year old boy with tachycardia and tachypnoea. Nurse examine कर रही है 8 ईयर ओल्ड बॉय का, बच्चे को क्या हुआ है, टेकीकार्डिया है और टेकिपनिया हो रहा है। Which one of these non invasive test can determine the extent of hypoxia. Hypoxia बड़ा है, ठीक है, कौन सा इसमें से नॉन इन्वेजिव टेस्ट है वो डिटरमाइन करेगा कि हाइपोक्सिया और आगे कैसे बढ़ रहा है, ठीक है, या फिर हाइपोक्सिया कैसे, कितना कंडीशन हाइपोक्सिया की क्या है अभी, तो कौन सा नॉन इन्वेजिव टेस्ट इसको डिटरमाइन करने में हेल्प करेगा। Pulmonary function test PFT, pulse oximetry, peak expiratory flow या फिर चेस्ट एक्सरे। क्या रहेगा अपना यहाँ पे करेक्ट आंसर कि हमें क्या करना है, 8 ईयर ओल्ड बॉय के अंदर हाइपोक्सिमिया, हाइपोक्सिया का स्टेटस देखना है कि उसका स्टेटस को डिटरमाइन करना है कि किस, कितना यहाँ पे लेवल हाइपोक्सिया का अभी कंटिन्यूसली है और नॉन इन्वेजिव मेथड होना चाहिए, तो कौन सा यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, Pulmonary function test, pulse oximetry, peak expiratory flow या फिर चेस्ट एक्सरे।
तो देखिए इसमें इतना कुछ टफ ये एमसीक्यू है नहीं, तो इसमें कौन सा करेक्ट रहेगा? पल्स ऑक्सीमीटर, ऑब्वियस सी बात है, सबने कोविड के अंदर खूब इसका यूज़ में लिया होगा पल्स ऑक्सीमीटर का, तो यही अपना करेक्ट आंसर रहेगा। क्यों होगा? क्योंकि देखो बच्चे को क्या हो रहा है, टेकिकार्डिया हो रहा है, टेकिपनिया हो रहा है, दोनों कौन सी कंडीशन में होते हैं? हाइपोक्सिया की कंडीशन में होते हैं। तो हम पल्स ऑक्सीमीटर को यहाँ पे उसकी अपन, आ, फिंगर या फिर टो के ऊपर अपन लगा के आराम से उसका ऑक्सीजन, ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल अपन आराम से देख सकते हैं। नेक्स्ट देखो एमसीक्यू बनेगा कि पल्स ऑक्सीमीटर से कौन सी वेसल का ब्लड ऑक्सीजन लेवल हमें पता लगेगा, आर्टेरियल ब्लड का या फिर वेनस ब्लड का। एमसीक्यू बना हुआ भी है, आगे भी बन सकता है। तो जो पल्स ऑक्सीमीटर होता है नॉन इन्वेजिव मेथड है, सभी को पता है। सेकंड, ये किसका ऑक्सीजन सैचुरेशन बताता है? ये आर्टेरियल का, आर्टेरियल ऑक्सीजन लेवल बताता है हमें, ठीक है। मेनली किसका बताएगा? आर्टेरियल ऑक्सीजन का। तो यहाँ पे इसकी नीड नहीं पड़ती कि यहाँ पे अपन मेजर आर्टरीज के ऊपर ही इसको लगाएं, ठीक है। अपन यहाँ पे फिंगर, आ, फिंगर जो फिंगर लोब है या, या सॉरी ईयर लोब है, ठीक है, फिंगर टिप है, टोज वगैरह पे, वहाँ पे भी आर्ट्रियोल्स वगैरह टीनी वेसल्स वगैरह होती है, तो वहाँ पे भी अपन इसे पता लग जाता है, ठीक है। और वही अपना क्या रहता है, एक्यूरेसी वही आपको पता लगेगी। आर्टेरियल ब्लड गैस अपन इसीलिए करवाते हैं क्योंकि आर्टेरियल ब्लड गैस में हमें एग्जैक्ट आपका एस पी ओ टू जो लेवल है वो आपको पता लग जाता है, ठीक है। ए बी जी करवाते हैं, एक होता है वी बी जी, ए बी जी करवाते हैं। ए बी जी का ब्लड कैसा रहता है, थोड़ा ब्राइट रहता है। वी बी जी का ब्लड ऑब्वियसली बात है वेन के अंदर क्या रहता है, ऑक्सीजन कम रहती है, तो जो ब्लड भी क्या रहेगा, थोड़ा हल्का सा डार्क रहता है ए बी जी की तुलना में, ठीक है। इसलिए ए बी जी यहाँ पे मोस्ट एकदम एक्यूरेट आपके फाइंडिंग देती है, वी बी जी थोड़ा एल्टर एरर वाली फाइंडिंग देती है अगर बात करें अपन एस पी ओ टू की तो। बाकी देखो पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, इसमें आप पता लगा सकते हो कि भाई यहाँ पे अपना, अ, लंग वॉल्यूम कितना है, लंग कैपेसिटी कितनी है, रेट ऑफ फ्लो कितना है, गैस एक्सचेंज किस प्रकार से हो रहा है, तो ये अपन पी एफ टी से कर सकते हैं। पीक एक्सपिरेटरी फ्लो, अपन इसके अंदर मैक्सिमम स्पीड से एक्सपिरेशन करते हैं तो उसके फ्लो को देखना है तो आप कैसे देखोगे, पीक एक्सपिरेटरी फ्लो से देखो। और चेस्ट एक्सरे तो आप आराम से, अ, रेस्पिरेशन सिस्टम के अंदर कोई प्रॉब्लम वगैरह हो तो उस, उसके अंदर अपन क्या करवाते हैं, चेस्ट एक्सरे वगैरह करवाते हैं। तो ये तो हो नहीं सकता, अपना ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, pulse oximetry. Next MCQ, which measure would be most appropriate for the nurse to do to ensure that ensure that a child's ET tube is correctly positioned? Most appropriate method आप बोल दो कि देखो क्या हुआ बच्चे में ईटी ट्यूब यहाँ पे प्लेस्ड की गई है और वो करेक्टली पोजीशन हुई कि नहीं हुई है। ऑप्शंस में से कौन सा एकदम मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड है जो नर्स करेगी मेजर करने के लिए।
Auscultate for abdominal breath sound, abdominal breath sound को ऑस्कल्टेट करेगी। Mark the tracheal tube at the child's lip, child's के लिप पे आप ट्रेकियल ट्यूब का मार्क देख लो कि भाई इतनी अगर ट्यूब अंदर चली गई है मतलब कि वो एकदम करेक्ट पोजीशन पे है, इस प्रकार से अपन देख सकते हैं। या फिर watch the yellow display on C O two monitor, C O two monitor में आप, आप येलो डिस्प्ले को देखिए। या फिर inspect for water vapour in the tracheal tube. Obvious सी बात है, अपनी जो या अपनी जो एयर रहती है, ठीक है, एयर के अंदर क्या रहता है, वाटर भी मिक्स रहता है, ठीक है, तो ह्यूमिडिफाई तो वो होगी, तो ट्रेकियल ट्यूब के अंदर भी क्या रहता है, वाटर की कुछ फ्यू ड्रॉप्स आपको देखने को मिलती है, ठीक है, तो उससे आपको पता लगेगा कि हाँ ये करेक्ट पोजीशन पे है कि नहीं है। क्या रहेगा अपना आंसर यहाँ पे, क्या रहेगा अपना आंसर यहाँ पे? तो देखिए एक मेथड होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, कैप्नोग्राफी। देखो ये अपना प्रैक्टिकल बेस एमसीक्यू है, ठीक है, जो आपके मेंस में देखने को मिल सकता है इस प्रकार का एमसीक्यू, ठीक है। तो क्लासेस कंटिन्यू रहेगी यूट्यूब पे और हमारी टेस्ट सीरीज भी उसके लिए बनी है। तो देखिए कैप्नोग्राफी अपन करते हैं। कैप्नोग्राफी क्या होता है, नॉन इन्वेजिव मेथड होता है। किसके लिए, फॉर CO2 monitoring. अब इसके अंदर करते क्या है, तो कैप्नोग्राफी के अंदर क्या रहता है, अपन जब परफॉर्म करते हैं तो डिवाइस के अंदर क्या रहता है, एक डिस्प्ले रहता है। जनरली ये डिस्प्ले कैसा रहता है, पर्पल मान लो या फिर कुछ जगह पे ग्रीन भी देखने को मिलता है। अब क्या करते हैं अपन, जो भी बच्चे ने या फिर इस चाइल्ड ने ब्रीथ एक्सहेल की, अपना एयर बाहर निकाला, एक्सहेलेशन किया, तो उसका हमने क्या किया, कैप्नोग्राफी से अपन ने उसको एयर को अपन ने ट्रैप किया। ट्रैप करने के बाद में अपन क्या देखेंगे, इस डिस्प्ले को देखेंगे। इस डिस्प्ले को क्या होता है, अगर CO2 यहाँ पे अगर ज़्यादा देखने को मिलती है तो इस डिस्प्ले कैसा हो जाता है, येलो, ठीक है। येलो किसको इंडिकेट करता है, CO2 को यहाँ पे इंडिकेट करता है। और अगर CO2 range के अंदर है तो वो कैसा रहेगा, सेम कलर का रहेगा जो पहले था, ठीक है। ग्रीन भी रह, कुछ मेथड के अंदर आप देखोगे कुछ डिवाइसेस के अंदर ये ग्रीन कलर का शो करता है, कुछ डिवाइस के अंदर पर्पल कलर का भी शो करता है, ठीक है। तो ये आ, अपना यहाँ पे कॉन्सेप्ट नहीं है, ध्यान मत रखना कि भाई कौन सा कलर का रहना चाहिए, बस ये ध्यान में रखना कि ये जब CO2 यहाँ पे अगर देखने को मिलेगी तो ये जरूर कैसा हो जाएगा, येलो कलर का हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी वजह से आप देखो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा, C, watch for yellow display on CO2 monitor. तो इस CO2 monitor के अंदर जो डिस्प्ले होगा वो कैसा हो जाएगा, yellow, due to presence of the CO2। I think आपके ये एमसीक्यू आराम से समझ में आ गया होगा। बाकी के ऑप्शंस यहाँ पे करेक्ट नहीं है क्योंकि बच्चा है तो हो सकता है वहाँ पे ट्यूब जो है वो यहाँ पे करेक्टली अपन नहीं पता लगा सकते बाकी के ऑप्शन से। तो अपना सी ओ टू मॉनिटर आप यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। इस चारों ऑप्शंस के अंदर बेस्ट ऑप्शन कौन सा है, सी ओ टू मॉनिटर को देखेंगे, कलर कैसा हो जाएगा, yellow due to the presence of carbon mono, uh, carbon dioxide gas. Next MCQ, class अच्छी लग रही हो तो कमेंट जरूर करके जाना और ये भी बताना कि सर जो मेथड है मेरा पढ़ाने का वो आप सभी को समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, ठीक है। बाकी एमसीक्यूज आपको और ज़्यादा चाहिए तो उनके लिए हमारी टेस्ट सीरीज है। हम यहाँ पे बस हमारी जो टेस्ट सीरीज है उनका और हमारा जो कोर्स हमने बना रखा है, क्रैश कोर्स वगैरह बना रखा है, उसका हम यहाँ पे एज ए डेमो दे रहे हैं कि वहाँ पे हमने किस प्रकार से पढ़ाया हुआ है, ठीक है। बाकी अगर आपको ज़्यादा एमसीक्यू चाहिए होते हैं तो उसके लिए देखो बहुत सारी बुक्स पड़ी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि भाई केवल एक आर एन सी सी की टेस्ट सीरीज है, आप जिसको आप, अ, अ, चूज़ करना चाहो वो कर सकते हो, मगर हमें लगता है कि हमने हमारी टेस्ट सीरीज पे काफ़ी अच्छी मेहनत की है, तो जो भी बच्चे अगर चूज़ करेंगे तो उनको उस चीज़ से कभी भी ऐसा वो नहीं लगेगा कि, अ, क्वेश्चंस का लेवल अच्छा नहीं है और अच्छा होना चाहिए था। आप वहाँ पे देखोगे एकदम पेपर तो जिन्होंने लास्ट NORCET दिया होगा वो समझेंगे कि हाँ किस प्रकार की टेस्ट सीरीज हमने बना रखी है। नेक्स्ट एमसीक्यू की बात करते हैं। The nurse is caring for a child who is taking corticosteroids for systemic lupus erythematosus. Nurse क्या कर रही है, चाइल्ड की केयर कर रही है और बच्चा क्या ले रहा है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की थेरेपी उसको दी जा रही है, उसको हुआ क्या है, SLE. The nurse carefully monitor the child's condition because the nurse is aware that corticosteroid can have what major action. Nurse क्या कर रही है, केयरफुली मॉनिटर कर रही है चाइल्ड की कंडीशन को, क्योंकि नर्स अवेयर है कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्या क्या मेजर एक्शन कोज कर सकता है। ऑप्शंस क्या है अपने पास में, they increase liver enzymes, they can mask sign of infection, they can bone marrow suppression, या फिर दे डिक्रीज रीनल फंक्शन। क्या रहेगा अपना आंसर? अब देखिए यहाँ पे ये कंडीशन क्या बताई गई है, एसएलई सिस्टमिक लूपस एरिथेमेटस। ये कंडीशन क्या है, ये एक सिस्टमिक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होती है इसके अंदर होता क्या है, हाइपर सेंसिटिविटी। मैंने आपको हाइपर सेंसिटिविटी के बारे में पढ़ा रखा है, इसके जितने भी टाइप होते हैं मैंने आपको सब बता रखा है कि भाई कौन से हाइपर सेंसिटिविटी इसमें क्या होता है और कौन से, अ, एंटीबॉडी का यहाँ पे लेवल बढ़ता है इसके अंदर, ठीक है। और सिस्टमेटिक लूपस एरिथेमेटस कौन से प्रकार की hyper sensitivity, third number hyper sensitivity का कौन सा टाइप रहता है, ये थर्ड टाइप के अंदर आती है क्या, सिस्टमेटिक लूपस एरिथेमेटस। इसके साथ में और क्या देखने को मिलता है अपने को, रूमेटॉइड आर्थराइटिस। इस हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन की बात कर रहा हूँ मैं, जो थर्ड नंबर होती है इसमें कौन कौन आता है, एक तो एसएलई आता है, दूसरा कौन सा आता है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जिसके अंदर सिस्टमेटिक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होती है, वो सारी की सारी किसमें आएगी, हाइपर सेंसिटिविटी टाइप थर्ड के अंदर। और यहाँ पे मेजर यहाँ पे क्या रहती है, आई जी और जी यहाँ पे मेनली वर्क करती है इसके अंदर, इस रिएक्शन में। अब हम बात करते हैं क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है एसएलई की वजह से। एसएलई की वजह से कॉम्प्लिकेशन की बात करें कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम से, तो देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है, मायोकार्डियल इंफ्राक्शन। एक कॉम्प्लिकेशन यहाँ पे और देखने को मिल सकती है जिसको अपन क्या बोलते हैं, Libman Sacks endocarditis. Renal failure देखने को मिल सकता है। और क्या देखने को मिलेगा, हाइपरटेंशन। इसके अलावा और क्या देखने को मिलेगा, हाइपर कोगुलेबिलिटी, ठीक है, हाइपर कोगुलेबिलिटी यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलेगी तो क्या हो सकता है, डीवीटी हो सकती है पेशेंट को, स्ट्रोक की कंडीशन भी देखने को मिल सकती है। अब देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे साइन देखने को मिलती है जिसको अपन क्या बोलते हैं, पेशेंट को आर्थराइल्जिया होता है। और क्या देखने को मिलता है आपको, मालार रश, ये यहाँ पे क्लासिकल साइन के अंदर आएगा, ठीक है। नोज के दोनों साइड के अंदर जो, अ, चीक का जो एरिया रहता है नोज के सराउंडिंग, वहाँ पे क्या रहती है, रेडनेस देखने को मिलती है। इसको अपन क्या बोलते हैं, बटरफ्लाई रेस। बटरफ्लाई रेसेस भी आपके यहाँ पे देखने को मिलती है। अब बात करते हैं अपने आंसर के ऊपर जाते हैं। देखो इसमें हमने क्या दिया, कॉर्टिकोस्टेरॉइड। कॉर्टिकोस्टेरॉइड किस प्रकार की होती है, इम्यूनोसप्रेसेंट।
इम्यूनोसप्रेसेंट होने की वजह से क्या कर देगी, लाइक एक नॉर्मल पर्सन है, इन्फेक्शन हुआ उसको, तो क्या क्या साइन, साइन सिम्टम आए, फीवर आ गया, हार्ट रेट बढ़ गई, पल्स बढ़ गई, ठीक है, और यहाँ पे स्पेशल कुछ कंडीशंस रिलेटेड साइन सिम्टम भी आ जाएंगे, लाइक स्पेशली कोई बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है तो उस बैक्टीरिया में कौन कौन साइन सिम्टम होते हैं, उस प्रकार की कंडीशन आएगी। ये तब आएगी जब वो नॉर्मली इम्यून रहता है। इम्यून का मतलब क्या कि कोई आया फैक्टर हमारी बॉडी ने उसके खिलाफ वर्क किया तो आराम से आपको पता लग गया भाई फीवर आ गई, तो उससे आप पता लग जाएगा हाँ भाई कोई ना कोई प्रकार का बॉडी में इन्फेक्शन हुआ है तो फीवर आया है। बट इम्यूनोसप्रेसेंट है, ठीक है, इम्यूनोसप्रेसेंट होने की वजह से अब अगर इसके ऊपर कोई बैक्टीरिया आएगा, इसको अटैक करेगा, इम्यूनिटी क्या है ऑलरेडी सप्रेस है, तो जो साइन सिम्टम जो आने चाहिए थे पेशेंट को वो यहाँ पे नहीं आएंगे और इन्फेक्शन पेशेंट में बढ़ता जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इम्यूनोसप्रेसेंट जो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स जो रिएक्शंस होती है वो इनको ये कम कर देता है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड, स्टेरॉइड का नेचर का तो यही काम होता है ना, इम्यूनिटी सप्रेस करना, इम्यूनोसप्रेशन का एक्ट करता है। तो क्या रहेगा, they can mask sign of infection, ठीक है, साइन ऑफ इन्फेक्शन का लिए एक मास्क के रूप में काम करेगी, इन्फेक्शन के साइन सिम्टम को बाहर नहीं आने देगी, मास्क लगा के रखेगी, ठीक है। आप ये समझ लो कि जो भी इन्फेक्शन होगा, साइन सिम्टम आएगा, उनको जल्दी से अपियर नहीं होने देगी ड्यू टू इम्यूनोसप्रेसेंट एक्शन। इसलिए आपको जो है वो बच्चे को मॉनिटर करना है कि वहाँ पे उसको कुछ ऐसी कोई कंडीशंस तो नहीं होगी जिससे उसको आपको लगे कि हाँ इसको इन्फेक्शन हो गया है, ठीक है। इसलिए अपन इसको कॉर्टिकोस्टेरॉइड वगैरह प्रोवाइड करवाते हैं। और ये जो आर्थराइल्जिया वाली कंडीशन है, यहाँ पे अपन non steroid anti inflammatory drug अपन यहाँ पे पेशेंट को दे सकते हैं। नॉर्मली आर्थराइल्जिया वगैरह की कंडीशंस होती है तो सन एक्सपोजर से अवॉइड करना है, क्योंकि ऑलरेडी माला रेशेज, बटरफ्लाई रेशेज वगैरह, डिस्कोइड रेशेज वगैरह यहाँ पे हो रखे होते हैं पेशेंट को। स्मोकिंग के लिए प्रॉब्ली अवॉइड करना है, बैलेंस उसको डाइट देनी है, हाई प्रोटीन डाइट अपन यहाँ पे दे सकते हैं। तो भाई ये बस सब बाकी की बात है, मगर आंसर क्या होता है अपना, कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्या होता है, इम्यूनोसप्रेसेंट होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, इन्फेक्शन का यहाँ पे साइन वगैरह इतना जो नॉर्मली पर्सन में अपीयर होता है उस प्रकार से इनमें अपीयर होना मुश्किल है। Next MCQ, a nurse has just administered medication via an orogastric tube. एक नर्स ने क्या किया, मेडिकेशन दी है ओरोगैस्ट्रिक ट्यूब से। What is the priority nursing action? अब नर्सिंग का प्रायोरिटी, अब नर्स का प्रायोरिटी नर्सिंग एक्शन यहाँ पे क्या रहेगा? चेक ट्यूब प्लेसमेंट, ट्यूब का प्लेसमेंट देखेगी, रीटेप द ट्यूब, ट्यूब को वापस से रीटेप कर देगी, फ्लश करेगी ट्यूब को, या फिर रिमूव कर देगी ट्यूब को। नर्स का यहाँ पे क्या रोल रहेगा?
तो देखिए जब कभी भी ओरोगैस्ट्रिक ट्यूब हो या फिर नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब हो, तो अगर आपने मेडिकेशन दी है तो अभी आपको क्या करना है, ट्यूब को फ्लश करना है। ये आपकी सबसे बड़ी प्रायोरिटी रहेगी यहाँ पे। क्यों करना है? क्योंकि ओरल मेडिकेशन और जो अपन ट्यूब के साथ में मेडिकेशन देते हैं वो क्रश की भी रहनी चाहिए अच्छे से और वो प्रॉपर तरीके से डिजोल्व होनी चाहिए, तभी फिर अपन उसको ओरोगैस्ट्रिक नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब से अपन मेडिकेशन दे सकते हैं। बट समटाइम्स अगर मेडिकेशन हार्ड होती है, ढंग से तरीके से उसको क्रश नहीं किया जाता है, तो वो क्या कर देती है, ट्यूब को क्लॉग कर देगी, ट्यूब बीच में से बंद हो जाएगी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, स्टमक यहाँ पे डिस्टेंशन देखने को मिल सकता है, स्टमक की जो गैसेज वगैरह है वो बाहर नहीं आ पाएगी, ठीक है ना। मैं तो मतलब इसके कॉम्प्लिकेशंस बता रहा हूँ कि क्लोगिंग के आफ्टर क्लोगिंग क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। इसलिए आपको क्या करना है, हमेशा फ्लश करना है ट्यूब को before and after giving medication to patient. Next MCQ अपना, an 8 year old girl was diagnosed with closed fracture of the radius at approximately 2 PM. 2 PM पे एक 8 ईयर ओल्ड गर्ल है, उसको डायग्नोस किया गया है कि उसका रेडियस का वहाँ पे फ्रैक्चर देखने को मिला। फ्रैक्चर भी कैसा है, क्लोज्ड फ्रैक्चर है। The fracture was reducted in the emergency room and her arm placed in a cast. अब इस फ्रैक्चर को जो है वो क्लोज्ड फ्रैक्चर था तो इसको इमरजेंसी रूम के अंदर इसको रिडक्ट कर दिया, वापस से अलाइनमेंट में ला दिया और इसके ऊपर क्या लगा दिया, अभी कास्ट लगा दिया। At 11 P M her mother brought her back to the emergency room due to unrelenting pain. अब दोपहर के 2 बजे फ्रैक्चर हुआ था और रात की 11 बजे उसकी जो मदर है वापस से इमरजेंसी रूम के अंदर आती है और वो बताती है कि पेशेंट को जो है वो अनरिलेंटिंग यहाँ पे पेन देखने को मिल रहा है। That has not been relieved by prescribed and narcotics, जो कि नारकोटिक्स देने पर भी रिलीव नहीं हो रहा है। What should the nurse do first? अब यहाँ पे नर्स क्या करेगी? तो देखो इतना बड़ा एमसीक्यू था, मैंने कितने गोले बनाए यहाँ पे, 1 2 3 4 5। बस इसी प्रकार से आपको भी क्या करना है, आपका जो वाइट पेपर आपको अगर मिलता है या फिर एडमिट कार्ड के पीछे अगर कोई बड़ा एमसीक्यू रहे तो वहाँ पे मेन मेन पॉइंट्स लिख लेना कि हाँ भाई यहाँ पे अभी ऐसे ऐसे इतना बस पूछा गया है, ठीक है। अगर देखो किसी को होता है कि भाई बड़ा एमसीक्यू नहीं पढ़ पाते हैं कोई, तो उसको आप अपना तोड़ सकते हो या फिर आपको मार्क कर लेना कि हाँ ये, ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, फिर आप अपना आंसर पे जाना, ठीक है। तो देखो इस कंडीशन में नर्स क्या करेगी, सबसे पहले notify the doctor immediately, apply ice, elevate the arm या फिर give additional pain medication as ordered. क्या रहेगा आंसर आपका?
तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला जो नर्स का यहाँ पे काम रहेगा वो रहेगा नोटिफाई द डॉक्टर इमीडिएटली। सबसे पहले वो क्या करेगी, डॉक्टर को नोटिफाई करेगी सबसे पहले। क्यों करेगी? क्योंकि उसको सजेस्ट क्या हुआ पेशेंट को, कंपार्टमेंट सिंड्रोम। नर्स ने क्या, जो मदर ने बताया उसके अकॉर्डिंग नर्स ने क्या सजेस्ट किया कि उसको कंपार्टमेंट सिंड्रोम हो चुका है। तो ये एक प्रकार की कौन सी कंडीशन होती है, इमरजेंसी कंडीशन होती है। और इसके अंदर क्या करना चाहिए, डॉक्टर को नोटिफाई करना चाहिए इमीडिएटली। क्यों करना चाहिए, होता क्यों है ये? क्योंकि हमने क्या किया, कास्ट का एप्लीकेशन किया, कास्ट हमने लगाया, कास्ट लगाने की वजह से हो सकता है कि भाई कास्ट को हमने टाइटली अप्लाई कर दिया। अब इस टाइट अप्लाई की वजह से क्या हो गया, ये जो यहाँ पे वेसल्स वगैरह है वो भी क्या हो गई, कॉन्स्ट्रिक्ट हो गई, ठीक है। और जो न्यूरोमस्कुलर, जो अपना जो न्यूरोमस्कुलर डैमेज भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो मतलब क्या लिख सकता हूँ मैं, वेसल्स, वेसल्स यहाँ पे क्या देखने को मिलती है आपको, नैरो हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे क्या न्यूरोमस्कुलर डैमेज भी देखने को मिल सकता है ड्यू टू प्रॉपर यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा तो नर्व डैमेज भी आगे यहाँ पे कंटिन्यूसली हो सकती है परमानेंट प्रेशर की वजह से। इसलिए ये एक प्रकार का क्या इमरजेंसी कंडीशन रहती है, अगर टाइमली ट्रीट इसको नहीं किया रहता है तो पेशेंट को क्या करना पड़ सकता है, एम्पुटेशन। एम्पुटेशन तक करने की नौबत आ जाती है पेशेंट को। और देखो कास्ट वगैरह हो गया तो अगर कास्ट हटाने के बाद भी अगर कंपार्टमेंट सिंड्रोम रिजोल्व नहीं होता है तो क्या करना होता है, फेशियोटोमी। जो मसल्स के ऊपर जो फेशिया रहती है उसको हमें क्या करना रहता है, जो टफ यहाँ पे फेशिया रहती है उसको हमें क्या करना है, कट करके ओपनिंग बनानी होती है जिससे कि प्रेशर रिजोल्व हो, ब्लड सप्लाई आराम से नॉर्मली फ्लो करता रहे। अब कंपार्टमेंट सिंड्रोम के कुछ साइन एंड सिम्टम्स होते हैं, तो इसके अंदर क्या रहते हैं, सिक्स पी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। क्या क्या रहता है इसके अंदर, पेन, प्रेशर, पैरास्थीसिया, पैलर, पैरालिसिस और पल्सलेसनेस, ठीक है। तो ये और ये पेन वगैरह जो है वो मेडिकेशन से यहाँ पे सबसाइड नहीं होगा। सिक्स पी साइन का आप ध्यान में रखना, फेशियोटोमी को ध्यान में रखना, होता क्या है वो ध्यान में रखना, कंपार्टमेंट सिंड्रोम कब होता है, किस प्रकार से होता है ये ध्यान में रखना। और कभी कंपार्टमेंट सिंड्रोम आपको दिखे तो नोटिफाई कर देना डॉक्टर को इमीडिएटली। इस प्रकार के साइन सिम्टम अपीयर हो सकते हैं पेशेंट में।
नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, the parent of a two day old girl baby was concerned because her feet and hands are slightly blue. एक पेरेंट है, ठीक है, वो कंसर्न है अपने बच्चे को लेके, जो भी दो दिन का हुआ है, दो दिन की बच्ची है, वो देख रहे हैं कि बच्ची के जो पैर है और बच्चे के बच्चे की जो हाथ है वो स्लाइटली ब्लू है। How should the nurse response? तो भी नर्स यहाँ पे क्या रिस्पॉन्स करेगी? ऑप्शन क्या है? Your daughter has acrocyanosis, this is causing her blue hands and feet. क्या बताया गया है कि आपकी जो डॉटर है उसको एक्रोसाइनोसिस हो गया है, जिसकी वजह से आपकी बच्ची के हाथ और पैर है वो थोड़े ब्लू दिखाई दे रहे हैं। Let watch her carefully to make sure she does not have a circulatory problem, कि आप उसको आगे केयरफुली वॉच के लिए आप उसको छोड़ रहे हो कि आप देखो कि भाई आगे उसको कोई सर्कुलेटरी प्रॉब्लम तो नहीं है, उसके लिए आपने उसको अभी वेट एंड वॉच कर रहे हो। This is normal, her circulatory system will take few days to adjust. ये नॉर्मल कंडीशन है, घबराइए मत, ये थोड़ा कुछ दिनों में अपने आप ठीक हो जाएगा, हर इसका सर्कुलेशन अच्छे से हो जाएगा कुछ दिनों के अंदर। This is vasomotor response caused by cooling और वार्मिंग। ये वेजोमोटर रिस्पॉन्स है अपनी बॉडी का जो कि कूलिंग या फिर वार्मिंग की वजह से देखने को मिलता है। आप एज ए नर्स हो, नर्सिंग ऑफिसर हो और आप के पास में ऐसे पेरेंट्स आए हैं जो अपने बच्चे को लेकर कंसर्न है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे अगर उसके हाथ और पैर यहाँ पे स्लाइटली ब्लू दिखाई दे रहे हैं आपको? तो, तो देखो यहाँ पे एक वर्ड आपको देखने को मिला होगा एक्रोसाइनोसिस। तो एक्रोसाइनोसिस के अंदर हैंड एंड फीट यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेंगे, एक्सट्रीमिटीज देखने को मिलेगी। अगर जिस बच्चों को ये वाला उन्होंने अगर करेक्ट माना है तो उनको मैं बता देता हूँ कि एक्रोसाइनोसिस में क्या होता है, सर्कुलेशन यहाँ पे डिस्टर्ब होगा। सर्कुलेशन डिस्टर्ब होने की वजह से जो पेरिफेरली एक्सट्रीमिटीज है उनका यहाँ पे डिस्कलरेशन देखने को मिला है और ये परसिस्ट रहता है जब तक सर्कुलेटरी जो सर्कुलेशन वाली प्रॉब्लम को ठीक नहीं करते हैं तब तक ये कंटिन्यू बना रहेगा। इसलिए अपना ऑप्शन नंबर वन तो यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा, क्योंकि उसके केवल फीट और हैंड्स ही केवल वो भी स्लाइटली ब्लू हैं, ठीक है। तो हम उसको बोलेंगे कि आप थोड़ा आराम से सर्कुलेशन इसका वेल मैनेज्ड हो जाएगा। तो ये कंडीशन क्या है, नॉर्मल कंडीशन है। Circulatory system will take few days to adjust. Obvious सी बात है कि जब बच्चा नया नया बर्थ होता है तो उसमें क्या होता है कि थोड़ा सर्कुलेशन यहाँ पे पेरिफेरली हो सकता है कि वहाँ पे कैपिलरीज का प्रॉपर तरीके से फॉर्मेशन ना हो रखा हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है ना, दो, दो टू डेज का बच्चा हो सकता है वो प्रीटर्म हो, ठीक है। अगर इसको टर्म भी मान के चलें तो भी आपने देखा होगा कि अगर नए नए बच्चे जो न्यू बोर्न्स रहते हैं उनके थोड़े पैर वगैरह हल्के से ब्लूइश कलर के आपको देखने को मिलेंगे। उसका रीज़न यही है कि उनका सर्कुलेशन अभी पूरी तरीके से मेच्योर नहीं हुआ है, तो कुछ दिनों के अंदर वो ठीक हो जाता है एकदम आराम से, मगर वो एक्रोसाइनोसिस तो कभी नहीं है। पहली बात, एक्रोसाइनोसिस एक्सट्रीमिटीज़ तक फैलता है कंप्लीट, यहाँ पे एक्सट्रीमिटीज़ यहाँ पे अल्टर होती है, साथ में डिस्कलरेशन देखने को मिलता है आपको। इसके साथ में परसिस्ट रहते हैं, कंटिन्यू रहते हैं। अगर जब तक रिजोल्व नहीं होगी प्रॉब्लम तब तक एक्रोसाइनोसिस ठीक भी नहीं होगा। बाकी के ऑप्शंस डिस्ट्रैक्टर हैं, इसमें आपको ज़रा ध्यान नहीं देना, बस ऑप्शन नंबर सी अपना क्या रहेगा यहाँ पे करेक्ट रहेगा। आपको एजुकेट करना है पेरेंट्स को कि ये कंडीशन नॉर्मल है, अपने आप रिजोल्व हो जाएगी एक दो दिनों के अंदर या फिर कुछ वन वीक के अंदर। लिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you.